अभी अभी घरेलू गैस सिलेंडर को लेकर बड़ी खबर आ रही है। ताजा जानकारी के मुताबिक मोदी सरकार ने आम जनता को बड़ा तोहफा दिया है। पूरे देश के लोगों को इससे बड़ी राहत मिलेगी। मोदी सरकार ने घरेलू गैस सिलेंडर के दाम में बड़ी कटौती की है। ऐसी कटौती बीते कई महीनों में पहली बार हुई है। ग्यारह सौ रुपए में मिलने वाला घरेलू गैस सिलेंडर अब सिर्फ सात सौ रुपए में मिलेगा। वीडियो में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर दें और ऐसी खबरों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो देखें अपनी स्क्रीन पर यह बड़ी खबर, घरेलू गैस सिलेंडर हुआ दो सौ रुपए सस्ता, पूरे देश को मिली बड़ी खुशखबरी। जी हां, ये खबर आने के बाद पब्लिक झूम रही है। केंद्र सरकार ने आज मंगलवार को घरेलू गैस सिलेंडर के दामों में दो सौ रुपए की कटौती की है। इसके साथ ही दिल्ली में अब नई कीमत ग्यारह सौ तीन रुपए से घटकर नौ सौ तीन रुपए हो गई है और भोपाल में नौ सौ आठ और जयपुर में नौ सौ छह रुपए हो गई। नई कीमत कल तीस अगस्त यानी रक्षाबंधन के दिन से लागू होगी। केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि रक्षाबंधन के त्योहार पर दाम घटाकर प्रधानमंत्री मोदी ने बहनों को बड़ा तोहफा दिया है। देश के तैंतीस करोड़ कंज्यूमर्स को इसका फायदा मिलेगा। इस फैसले से सरकार पर इस वित्त वर्ष सात हजार छह सौ अस्सी करोड़ का बोझ आएगा। केंद्रीय मंत्री ने यह भी कहा कि सरकार पचहत्तर लाख नए उज्ज्वला कनेक्शन बांटेगी। दोस्तों, इस साल पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनावों से पहले सरकार का ये कदम काफी मायने रखता है। आपको बता दें, राजस्थान में कांग्रेस ने इसी साल एक अप्रैल से बीपीएल परिवारों को पांच सौ रुपए में घरेलू गैस सिलेंडर देने की योजना लागू कर दी है। वहीं मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस ने पांच सौ रुपए में घरेलू गैस सिलेंडर देने का वादा किया है। ऐसे में मोदी सरकार का ये फैसला काफी कुछ दर्शाता है। आपको ये भी बता दें कि जून दो हज़ार बीस से एलपीजी सिलेंडर पर सभी को सब्सिडी नहीं मिल रही है, पर उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को दो सौ रुपए की सब्सिडी अभी भी मिलती है। फिलहाल ताजा दो सौ रुपए की कटौती का फायदा उन्हें भी पहुंचेगा। उज्ज्वला के लाभार्थियों को अब सिलेंडर करीब सात सौ तीन रुपए में मिलेगा, जो पहले करीब नौ सौ तीन रुपए में मिल रहा था सब्सिडी मिलने की वजह से। आपकी स्क्रीन पर देश के कुछ मेन शहरों के ताजा दाम दिखाए जा रहे हैं, जो दो सौ रुपए की कटौती के बाद है। जैसे दिल्ली में ग्यारह सौ तीन रुपए की जगह अब ये नौ सौ तीन रुपए में मिलेगा। वहीं सब्सिडी के साथ ये केवल सात सौ तीन रुपए में मिलेगा। ऐसे ही बिहार के पटना में बारह सौ एक की जगह अब ये एक हजार एक रुपए में मिलेगा। वहीं पटना में सब्सिडी के साथ ये सिर्फ आठ सौ एक रुपए में मिलेगा। ऐसे ही भोपाल में ग्यारह सौ आठ रुपए की जगह अब ये नौ सौ आठ रुपए में मिलेगा। वहीं भोपाल में सब्सिडी के साथ ये सिर्फ सात सौ आठ रुपए में मिलेगा। ऐसे ही राजस्थान के जयपुर में ग्यारह सौ छह की जगह अब ये नौ सौ छह रुपए में मिलेगा। वहीं राजस्थान में सब्सिडी के साथ ये सिर्फ सात सौ छह रुपए में मिलेगा। ऐसे ही मुंबई में ग्यारह सौ दो की जगह अब ये नौ सौ दो रुपए में मिलेगा। वहीं मुंबई में सब्सिडी के साथ ये केवल सात सौ दो रुपए में मिलेगा। बाकी जगहों के दाम आप खुद भी देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर वीडियो को रोककर। बाकी दोस्तों, आप इसी वीडियो को नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि मोदी सरकार के इस फैसले से आम जनता को फायदा होगा या नहीं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.